Welcome to Fantasy Cricball guys इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ऑस्ट्रेलिया वर्सेस वेस्ट इंडीज के बीच होने वाले तीसरे टी ट्वेंटी मुकाबले की। ये धमाकेदार मुकाबला पर्थ स्टेडियम पर्थ के मैदान में थर्टीन ऑफ फेब को डेढ़ बजे दोपहर में शेड्यूल्ड है। तो इस तगड़े मैच की टीम बनाने के लिए क्रिक बॉल के साथ तैयार हो जाएगा। लेकिन गाइस हर मैच की फाइनल टीम आपको मिलती है Telegram पे। बैक टू बैक काफी अच्छी खासी विनिंग हम करा रहे हैं गाइस। लास्ट मैच हमारा एवरेज रिजल्ट रहा था, बहुत अच्छा रिजल्ट नहीं था, लेकिन इस तीसरे और आखिरी मैच में हम आग लगाने वाले हैं, ये आपको मैं दावे के साथ कह सकती हूँ गाइस। इन तीन टी ट्वेंटी मैचों की सीरीज में से ऑस्ट्रेलियन टीम ने फर्स्ट दोनों मैच पहले बैटिंग करते हुए जीत लिया और सीरीज अपने नाम कर चुकी है। ये तीसरा मुकाबला यहाँ वेस्ट इंडीज के लिहाज से करो या मरो मैच है, क्योंकि गाइस यहाँ पर आप इज्जत बचाओ करो या मरो क्या ही कह सकते हैं, क्योंकि आप सीरीज तो हार ही चुके हो, अब खोने के लिए कुछ है नहीं। तो हो सकता है इस मैच में वेस्ट इंडीज पूरा खुल के खेलेगी और शायद इस मैच को जीत भी जाए। लेकिन ये सारी बातें तो हम आगे करेंगे कि इस मैच में बाजी कौन मारने वाला है और आपके fantasy में कौन दिलाने वाला है ज्यादा पॉइंट। क्या इस मैच में जोश इंग्लिस और डेविड वार्नर के बल्ले से फिर रन निकलने वाला है, या बात करें ब्रैंडन किंग और पूरन की पारी पड़ जाएगी भारी। कैप्टन वाइस कैप्टन किसको क्रिएट करना है, मैक्सवेल स्टोइनिस या फिर आंद्रे रसल जेसन होल्डर, ये ऑप्शन आपके पास रहने वाले हैं। बॉलिंग सेक्शन में अगर हम देखें तो जहां एक तरफ होंगे हेजलवुड की बात करें, एडम ज़ैम्पा की बात करें, जॉनसन की बात करें, तो दूसरी तरफ हमारे पास स्पेंसर जॉनसन रहने वाले हैं। इसके अलावा गाइस और कौन कौन से बॉलर रहने वाले हैं, और हमारे पास जैरी जोसेफ होंगे, रोमारियो शेफर्ड होंगे, जो काफी सारी विकेटें इस मैच में निकाल के आपको दे सकते हैं। और जैसे मैंने आपसे स्टार्टिंग में ही बोला था जब सीरीज शुरू हो रही थी कि ये shortest format of the cricket में हम वेस्ट इंडीज को कम नहीं आंक सकते, क्योंकि ओडीआई में वेस्ट इंडीज थोड़ी पीछे रह जाती है, क्योंकि इनके प्लेयर वही है hit and miss, hit and miss वाले प्लेयर है। लेकिन गाइस टी ट्वेंटी में अच्छा करते हैं। आप देखो दोनों मैच टीम हारी जरूर है वेस्ट इंडीज, लेकिन 200 से ऊपर रन बनाया है यहाँ पर, यहाँ पर तो काफी अच्छा किया। और इस मैच में मुझे लग रहा है यहाँ अगर वेस्ट इंडीज फर्स्ट बैटिंग करती है तो जीतने के चांसेस काफी ज्यादा रहने वाले हैं। लेकिन इस वीडियो में हम क्या क्या कवर करके देंगे, ऑस्ट्रेलिया वर्सेस वेस्ट इंडीज के बीच की ग्रैंड लीग टीम क्या रहने वाली है, grand league pick, head to head record, venue stats, bowling order, trump player और सारे खिलाड़ियों की रीसेंट परफॉर्मेंस। इतनी सारी बातें हम मेहनत आपके लिए करके आए हैं, लेकिन आपको भी करना है एक छोटा सा काम, वीडियो को करना है लाइक। यार एक सेकंड लगता है, जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को कर दो सब्सक्राइब, क्योंकि हर एक मैच हर एक दिन गिव अवे स्पेशल दिन होता है, हर एक दिन आप गिव अवे जीत सकते हो। कुछ नहीं करना है, फर्स्ट लाइक फर्स्ट कमेंट के साथ पूरे वीडियो में दो इजी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, दोनों क्वेश्चन का जवाब सबसे पहले सबसे सही दे के आप डेली गिव अवे विनर बन सकते हो। और वो सारी अपडेट कहाँ आएगी, वो सारी अपडेट आएगी Telegram पे। तो Telegram पे जुड़ना बहुत इंपॉर्टेंट है गाइस, क्योंकि वहां पर आपको हर एक मैच की स्मॉल लीग ग्रैंड लीग टीम भी तो मिल रही है फ्री में। लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन के साथ साथ कमेंट बॉक्स में पिन है, तो फटाफट जाओ ज्वाइन कर लो। इतनी सारी लीग आने वाली है आपके PSL, women's premier league, Indian premier league, T twenty world cup, इतने सारे लीग हमारे साथ खेलो, मजा आ जाएगा गाइस, जबरदस्त मजा आने वाला है, लगातार हम खेलने वाले हैं।
तो चलो यहाँ पर देखो नीचे आपको ऑप्शन दिख रहा होगा सब्सक्राइब बटन का। सबसे पहले चैनल को करो सब्सक्राइब, उसके जस्ट ऊपर ऑप्शन दिखेगा मोर का। जैसे आप मोर पे क्लिक करोगे आपके फोन में ओपन होगा पेज, यहाँ पर दिखेगा Telegram, Telegram पे क्लिक कर देना, फोन में ओपन हो जाएगा Telegram चैनल, यहाँ से कर लेना है ज्वाइन। और आप सबको ज्वाइन होना कंपलसरी है, जो लोग भी चैनल में नए हैं चैनल को बिना ज्वाइन किए नहीं जाएंगे। Telegram पे आप जुड़ जाओ गाइस, क्योंकि देखो आप मेरे फैमिली के अगर हिस्सा बनना चाहते हो तो Telegram पे आपको जुड़ना पड़ेगा, आपको बहुत फायदा होने वाला है। आपको मैं बताऊंगी कि पैसा कैसे कमाना है, कहाँ कमाना है, लॉस रिकवर कहाँ करना है, हर एक मैच की small league grand league team कैसे क्रिएट करनी है, ग्रैंड लीग एनालिसिस क्या होगा। इसके अलावा गाइस देखो अगर आप किसी भी एप्लीकेशन पे खेलते हो वहां भी आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है related to your withdrawal, related to your verification, तो सारे प्रॉब्लम का सॉल्यूशन सिंगल आपको क्रिक बॉल फैमिली बिल्कुल फ्री में मिलने वाला है, कोई भी चार्जेस नहीं लिए जाएंगे। इसके अलावा आप मुझे डायरेक्ट डीएम भी कर सकते हो। तो Telegram आपकी सहूलियत के लिए मैंने डिस्क्रिप्शन के साथ साथ लिंक कमेंट बॉक्स में भी दिया, तो जाओ एक प्यारा सा कमेंट करो मेरे लिए और सबसे टॉप पे दिखेगी Telegram की लिंक, फटाक से हो जाना है ज्वाइन। आगे आप कहते हो मैं बहुत ज्यादा बात करती हूँ, तो बिना बात किए जल्दी जल्दी बात करेंगे वेन्यू की। पर्थ स्टेडियम कैसी है तो गाइस हम सबको पता है, अभी बीबल के इतने सारे मैचेस हुए भाई, पता ही है कि बैटिंग पिच है, पेसर को काफी ज्यादा मदद है। एवरेज स्कोरिंग फर्स्ट इनिंग 133 है, सेकंड इनिंग में 134 है। हाईएस्ट स्कोर की बात करें तो यहाँ पर इंग्लैंड ने बनाया 208 पे 6 विकेट है। लोएस्ट स्कोर की बात करें नीदरलैंड ने 91 रन बना के 9 विकेट खोए थे। बात करेंगे गाइस जो टोटल मैच खेले गए हैं इस पिच पे, सात मैच खेले गए हैं, जिसमें फर्स्ट बैटिंग करने वाली टीम ने दो मुकाबले और सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने टोटल पांच मैच जीते। अगर बात करें स्कोरिंग पैटर्न की तो डेढ़ सौ से नीचे का स्कोर पांच बार, डेढ़ सौ से एक सौ सत्तर का स्कोर एक बार, एक सौ सत्तर से एक सौ नवासी का स्कोर एक भी बार नहीं बना है, लेकिन 190 प्लस का स्कोर एक बार जरूर बना है। पेस वर्सेस स्पिन में पेसर को सीधे सीधे बहुत ज्यादा मदद है, मैंने आपको पहले भी बताया है एज कंपेयर टू स्पिनर। आगे गाइस कुछ मैच देखेंगे जो लास्ट इस पिच पे मैच खेले गए हैं, किस तरह का मैच हुआ है, वहां किसने क्या कमाल दिखाया है, पेसर को मदद मिली है तो फर्स्ट इनिंग में या सेकंड इनिंग में स्पिनर को थोड़ी भी मदद है कि नहीं, सब चीज देख लेते हैं। लास्ट में देखो इंडिया वर्सेस साउथ अफ्रीका खेला गया था, जहां पर साउथ अफ्रीका ने बाजी मार ली थी, जीते था मैच को, चौदह विकेटें गिरी थी, चौदह में से आप देखो बारह विकेटें निकाली है आपके पेसर ने और स्पिनर को मिली है मात्र एक विकेट। और एक मैच देख लेते हैं यहाँ पर नीदरलैंड वर्सेस पाकिस्तान, यहाँ पर देखो पाकिस्तान जीती थी, तेरह विकेटें गिरी थी, तेरह में से आठ विकेटें निकाली है आपके पेसर ने और स्पिनर को मिली है तीन विकेट। एक और मैच जिम्बाब्वे वर्सेस पाकिस्तान, भाई यहाँ पर तो जिम्बाब्वे ने पाकिस्तान को हराया, मजा आ गया। मतलब वर्ल्ड कप का मैच था, 2022 का मैच है, काफी पुराना मैच है। सोलह विकेटें गिरी थी, सोलह में से नौ विकेटें निकाली आपके पेसर ने और छह विकेट निकाला है आपके स्पिनर ने। तो आप तीनों ही मैच देखो ना, सीधे सीधे पेसर का जहां आपको ज्यादा भारी लगेगा पलड़ा, बाकी स्पिनर को भी थोड़ी बड़ी मदद मिल सकती है।
तो देखते हैं गाइस, देखो ये बात हुई है, मैंने पिच के बारे में आपको काफी डिटेल में बताया, बाकी आप सबको पता है मैं हमेशा अपने वीडियो में बताती हूँ पिच रिपोर्ट काफी टाइम हमको डाइवर्ट करते हैं, लेकिन आपको डाइवर्ट नहीं होना, आपको प्लेयर्स पे कॉन्फिडेंस दिखाना है, प्लेयर्स पे भरोसा दिखाना है, स्टैट्स के बलबूते टीम बनानी है, तुक्के पे टीम नहीं बनेगी गाइस, मैं बार बार कहती हूँ। और यहाँ बात करेंगे सारे खिलाड़ियों के स्टैट, लेकिन अभी जान लेते हैं क्या होगी दोनों टीमों की प्लेइंग 11। सबसे पहले बात करेंगे ऑस्ट्रेलियन टीम की, यहाँ ओपन करने आएंगे डेविड वार्नर, इनका साथ देते हुए दिखेंगे Josh Inglis, first down batting करने आएंगे Mitchell Marsh, back to back दिखेंगे Glenn Maxwell, Marcus Stoinis, Tim David, Matthew Wade, Adam Zampa, Jason Behrendorff, Josh Hazlewood and Spencer Johnson. ये एग्जैक्ट प्लेइंग 11 रहने वाली है ऑस्ट्रेलिया की तरफ से। हो सकता है इसमें एक आका चेंजेस आपको देखने को मिल जाए, तो एक्स्ट्रा प्लेयर के स्टैट्स मैं आपको बताने वाली हूँ। लेकिन गाइस यहाँ से आपके जो इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे वो कौन से होंगे, तो मैक्सवेल टी ट्वेंटी फॉर्मेट के सबसे बेस्ट खिलाड़ी इस सीरीज के हैं। इसके अलावा स्टोइनिस, जैसा मैंने बैक टू बैक बोला गाइस कि बिग बैश लीग से ये खिलाड़ी ना नेक्स्ट लेवल अपने लाइफ के सबसे बेस्ट फॉर्म में चल रहा है। और आप देखो हर मैच, लास्ट मैच देखो 3 विकेट निकाल के दिए, कैप्टन बनाते हैं इजीली जीतते, बहुत अच्छे दोनों प्लेयर धमाकेदार हैं। तो आईपीएल में मजा आने वाला है यार इनको देखते हुए। यहाँ पर इसके अलावा अगर मैं बात करूँ डेविड वार्नर का वॉर हर मैच में होगा, यहाँ भी होगा थर्ड मैच में। बाकी इस मैच में मुझे लग रहा है मिचेल मार्श भी अच्छा कर सकते हैं, आखिरी मैच है, हारने खोने के लिए तो कुछ बचा नहीं है, तो यहाँ पर आराम से बहुत रिस्की प्लेयर होंगे। लेकिन बाकी बॉलिंग सेक्शन से देखो जॉनसन की बात कर लें, हेजलवुड की बात कर लें, या हम बात करें आपके पास एडम ज़ैम्पा, बेनड्रॉप रहेंगे, जिसमें से आप बेनड्रॉप को प्रेफर कर सकते हो, Adam Zampa grand league pick बन सकते हैं। तो गाइज ये कुछ प्लेयर्स होंगे जिनके साथ आपको अपनी सेफ टीम बनानी है, अपने मैक्सिमम टीम में इन प्लेयर्स को जगह देने है। लेकिन ग्रैंड लीग में किसको ट्राई करना है वो बात करेंगे। यहाँ पर सारे खिलाड़ियों के रिसेंट स्टैट्स के अलावा पर्थ के मैदान में कौन सा खिलाड़ी कैसा परफॉर्म करता है, वेस्ट इंडीज के अगेंस्ट कौन से प्लेयर की क्या परफॉर्मेंस रही है, तो आगे देख लेते हैं बिना देर की आप स्क्रीनशॉट लेते जाना। सबसे पहले बात करेंगे डेविड वार्नर की, चार बयालीस ग्यारह सत्तर आखिरी मैच में बाईस मारा था वेस्ट इंडीज के अगेंस्ट, चौदह मैच में पांच सौ इक्यासी रन, पैंतालीस का एवरेज है। वेन्यू पे चार मैच खेला, एक सौ चौंतीस रन बनाए, पैंतालीस के एवरेज से। इंग्लिश की बात करेंगे पैंसठ नौ पैंतीस उनतालीस लास्ट मैच फ्लॉप रहे थे। यहाँ पर वेस्ट इंडीज के अगेंस्ट दो मैच खेला है, तिरालीस रन बनाए। पर्थ के मैदान पे अभी तक मैच नहीं खेला है। मिचेल मार्श चौवन रन एक विकेट, पांच रन जीरो विकेट, इकतीस रन जीरो विकेट, सोलह रन लास्ट मैच में उनतीस रन। वेस्ट इंडीज के अगेंस्ट नौ मैच तीन सौ बीस रन, आठ विकेट, वेन्यू पे दो मैच चौवन रन मारा है, सत्ताईस के एवरेज से। आगे देखेंगे गाइस यहाँ पर मैक्सवेल की बात करेंगे, इकतीस रन जीरो विकेट, बत्तीस रन जीरो विकेट, बत्तीस रन जीरो विकेट, दस रन एक विकेट। लास्ट मैच में खिलाड़ी ने मार दिया 120 रन, वन साइडेड विनिंग करा रही है जिसने जिसने कैप्टनसी किया था मैक्सवेल के साथ। और सबसे सेफ ऑप्शन थे भी, मैंने आप सीधे सीधे आपको बोला था अगर आपको सेफ जाना है आप मैक्सवेल को कैप्टन बना लो, ठीक है। वेस्ट इंडीज के अगेंस्ट पांच मैच में एक सौ छियासी रन एक विकेट निकाला है, वेन्यू पे एक मैच खेला है, केवल तेईस रन बने। स्टोइनिस की बात करेंगे, ग्यारह रन तीन विकेट, तीन विकेट, अड़तीस रन एक विकेट, नौ रन दो विकेट, लास्ट मैच में सोलह रन तीन विकेट। ये देखो कंसिस्टेंसी इस खिलाड़ी की, ये कंसिस्टेंसी बार बार मैं बता रही हूँ, बिग बैश लीग से लगातार हर एक मैच में गाइस इस हर एक मैच में आप साउथ अफ्रीका में देख लो, हर जगह यहाँ खिलाड़ी ने परफॉर्म किया और यहाँ आग लगाएँगे इस मैच में भी। कंटिन्यूअसली कर रहे हैं यार। बात करेंगे वेस्ट इंडीज के अगेंस्ट दो मैच में पच्चीस रन, पाँच विकेट वेन्यू पे दो मैच में चौरानवे रन, एक विकेट लिया। रन बहुत अच्छे खासे तोड़े यहाँ पर। टीम डेविड अट्ठाईस, दो, सैंतीस लास्ट मैच इकतीस रन वेस्ट इंडीज के अगेंस्ट चार मैच में एक सौ दस रन, चौवन, पचपन का एवरेज है। वेन्यू पे एक मैच खेला है जहाँ ज़ीरो पे आउट हुए थे। आगे अगर बताएँ गाइस वेड की अगर हम बात करें तो पंद्रह, चौदह, तिरसठ, इक्कीस लास्ट मैच बैटिंग नहीं आई है। वेस्ट इंडीज के अगेंस्ट दस मैच खेला एक सौ इक्यासी रन। विनी पे एक मैच खेला इक्कीस रन बनाए। स्पेसर जॉनसन की बात करेंगे, एक विकेट, दो विकेट, तीन विकेट, चार विकेट, दो विकेट। कंसिस्टेंट खिलाड़ी है लास्ट मैच खेला था, इसलिए हमने टीम में दिया था क्योंकि हमको पता था विकेट निकाल के देगा, ठीक है। आगे अगर बात करें वेस्ट इंडीज के अगेंस्ट एक मैच खेला है, दो विकेट निकाली है, पर्थ के मैदान पे मैच नहीं खेला है। बेनड्रॉप तीन विकेट, एक विकेट, ज़ीरो विकेट, एक विकेट एक विकेट। वेस्ट इंडीज के अगेंस्ट चार मैच में दो विकेट, पर्थ के मैदान पे एक भी मैच बेनड्रॉप ने भी नहीं खेला है। लेकिन बात करें अगर एडम जेम्पा की तो एक विकेट एक विकेट, दो विकेट, तीन विकेट, एक विकेट, कंसिस्टेंसी इसके अंदर भी है। वेस्ट इंडीज के अगेंस्ट दस मैच में दस विकेट, वेन्यू पे मैच नहीं खेला है। हेजलवुड नौ विकेट, पाँच विकेट, तीन wicket, zero wicket, last match में दो विकेट। वेस्ट इंडीज के अगेंस्ट दस मैच खेला है, चौदह विकेट निकाली है, वेन्यू पे एक मैच खेला है, एक विकेट निकाली है। तो गाइज़ यहाँ मैंने आपको सारे प्लेयर के स्टैट्स बता दिए जिससे आपके लिए टीम बनाने में काफ़ी ज़्यादा आसानी होगी। लेकिन गाइज़ अगर हम एक्स्ट्रा प्लेयर के स्टैट्स देखें तो आप यहाँ स्क्रीनशॉट ले लो, क्योंकि आपको अगर कोई चेंज होता है तो काफी इस मैच में हो सकता है हार्डी खेलते हुए दिख जाए। बात करेंगे बॉलिंग ऑर्डर की, ऑस्ट्रेलिया की तरफ़ से पावर प्ले में बॉल डालेंगे Jason Behrendorff, Josh Hazlewood, Marcus Stoinis and Spencer Johnson. Middle over में बॉल डालेंगे Marcus Stoinis, Adam Zampa, Spencer Johnson and Glenn Maxwell. Death over में बॉल डालेंगे Jason Behrendorff, Josh Hazlewood, Adam Zampa, Spencer Johnson. तो एग्जैक्टली यहाँ पर बॉलिंग ऑर्डर यही रहने वाली है ऑस्ट्रेलिया की तरफ़ से। तो गाइस देखो अब बात करेंगे हमारे वेस्ट इंडीज की, क्या होगी प्लेइंग इलेवन, जहाँ ओपन करते हुए नज़र आएँगे ब्रैंडन किंग, उनका साथ देते हुए दिखेंगे Johnson Charles, first down batting आएँगे निकोलस पुरन, फिर देखने को मिलेंगे साई होप जिनका होप खो बैठे हैं यहाँ पर, फिर देखने को मिलेंगे Rutherford, Rovman Powell, Andre Russell, Romario Shepherd, Jason Holder, Akeal Hosein and Alzarri Joseph. तो वेस्ट इंडीज की एग्जैक्टली प्लेइंग इलेवन यही रहेगी गाइस, इनकी तरफ़ से भी मुझे लग नहीं रहा है कि कोई भी चेंजेस होंगे। बेस्ट इलेवन के साथ ऑलरेडी ये टीम खेल रही है। यहाँ पर देखो Alzarri Joseph wicket taker bowler है, हर मैच में आपको पॉइंट देके जाएगा। होल्डर जो आपको बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट देके जाएँगे। रसल बहुत इंपॉर्टेंट बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट देके जाएँगे। इसके अलावा मुझे लगता है निकोलस पुरन इस मैच में काफी सेफ ऑप्शन है। बाकी ब्रैंडन किंग पे भी आप रिस्क ले सकते हो, लेकिन ब्रैंडन किंग शेफर्ड में से किसी एक पे रिस्क लो। अगर आपको सेफ जाना है तो आप शेफर्ड के साथ जाओ, अगर आपको रिस्क लेना है तो आप किंग पे रिस्क लो। किंग तो किंग है भाई, हो सकता है मैच में किंग वाली पारी खेल के अपनी टीम को भी जिता दे। तो आप देख लो यहाँ मैंने आपको कुछ इंपॉर्टेंट और सेफ प्लेयर बताए हैं जो इस मैच में आपको सेफली टीम अपनी स्मॉल लीग की टीम में क्रिएट करना है। लेकिन गाइस ग्रैंड लीग में तो हमें लेना है रिस्क, और वो रिस्क किस खिलाड़ी पे लेना है ये आगे हम स्टार्स में देखेंगे।
तो देख लेते हैं, आप स्क्रीनशॉट लेते जाना, फटाफट बात करेंगे। ब्रेंडन किंग बीस, चौदह, एक, तिरपन, आखिरी मैच में पाँच रन बने थे। ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट चार मैच खेला है, तिरानवे रन बनाए, वेन्यू पे मैच नहीं खेला है। जॉनसन चार्ल्स उनतीस, दो, एक, बयालीस, चौबीस रन, ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट नौ मैच में दो सौ चौबीस रन, वेन्यू पे मैच नहीं खेला है। निकलस पुरन सत्रह, चौबीस, उनतालीस, अट्ठारह अट्ठारह, ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट नौ मैच में एक सौ चालीस रन, पर्थ के मैदान में अभी तक पुरन ने एक भी मुकाबले नहीं खेले हैं। यहाँ बात करेंगे साई होप की, बारह उनतीस चार सोलह लास्ट मैच ज़ीरो पे गए थे। ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट दो मैच खेला, सोलह रन बनाया, वेन्यू पे मैच नहीं खेला। रदरफोर्ड ज़ीरो अट्ठारह सात ज़ीरो, ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट दो मैच में सात रन। पॉवेल की बात करेंगे दस चालीस एक चौदह run zero wicket, last match में तिरसठ रन मारा था। ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट चार मैच खेला, एक सौ दो रन बनाया, वेन्यू पे एक भी मैच नहीं खेला है। इसके बाद अगर हम बात करें रसल की बात करें गाइस तो तीस रन दो विकेट, इकतालीस रन एक विकेट, ज़ीरो विकेट तीन विकेट, लास्ट मैच में सैंतीस रन। एक मैच छोड़ दो आप तो हर मैच में खिलाड़ी ने पॉइंट दिया है। ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट 11 मैच में एक सौ छियासी रन मारा है, नौ विकेट निकाली है, वेन्यू पे मैच नहीं खेला है। होल्डर एक रन ज़ीरो विकेट, तेईस रन एक विकेट, बयालीस रन एक विकेट, चौंतीस रन एक विकेट, लास्ट मैच में अट्ठाईस रन दो विकेट। ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट पाँच मैच में बानवे रन चार विकेटें निकाली है, वेन्यू पे मैच नहीं खेला। अकील हुसैन ज़ीरो विकेट दो विकेट एक विकेट, लास्ट दो मैच से विकेट नहीं मिली है। इस मैच की ग्रैंड लीग पिक में अकील हुसैन को लिख लो, अगर ये खिलाड़ी खेलता है तो इस मैच में धमाका कर सकता है। हालाँकि चांसेस कम लग रहे हैं मुझे, इनके जगह पे कोई चेंजेस आपको कंफर्म होते हुए इस मैच में दिखेंगे। ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट पाँच मैच खेला है, एक ही विकेट निकाली है, वेन्यू पे मैच नहीं खेला है गाइस। आगे अगर हम बात करें यहाँ पर शेफर्ड की बात करें तो यहाँ पर ज़ीरो विकेट दो विकेट एक रन एक विकेट, लास्ट मैच में भी एक विकेट। ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट दो मैच खेला है, चौदह रन बनाया, दो विकेट लिए, वेन्यू पे मैच नहीं खेला है। अल्जारी जोसेफ छह विकेट दो विकेट एक विकेट दो विकेट एक विकेट। कंसिस्टेंसी इस खिलाड़ी के अंदर, इसीलिए मुझे लगता है बॉलिंग सेक्शन से वेस्ट इंडीज की तरफ से बहुत सेफ प्लेयर हो जाएंगे जो आपको कंफर्म एक आधा विकेट लेके पॉइंट दिला जाएंगे। ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट चार मैच में आठ विकेटें, वेन्यू पे मैच नहीं खेला है। बाकी गाइस आप एक्स्ट्रा प्लेयर के स्टार्स देख लो कि अगर कोई चेंजेस होते हैं तो आपके पास सारे प्लेयर के स्टार्स होने चाहिए, तो यहाँ से आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। बात करेंगे वेस्ट इंडीज की बॉलिंग ऑर्डर क्या रहेगी, तो पावर प्ले में बॉल डालेंगे Jason Holder, Alzarri Joseph, Romario Shepherd and Akeal Hosein. Middle over में बॉल डालेंगे Akeal Hosein, Romario Shepherd, Jason Holder and Andre Russell. Death में बॉल डालेंगे Alzarri Joseph, Jason Holder and Andre Russell. और ये तीनों बॉलर मुझे लगता है इस मैच में काफी इंपॉर्टेंट रहेंगे। अगर यहाँ पर वेस्ट इंडीज जीतती है तो ये तीनों प्लेयर का रोल काफी बड़ा रहेगा, ग्रैंड लीग भी आराम से बन सकते हैं, ठीक है। बाकी बैटिंग सेक्शन से पूरन और ब्रैंडन किंग मुझे इस मैच में इंपॉर्टेंट लग रहा है। तो गाइस देखो प्लेयर्स के बारे में तो मैंने काफी सारी इन्फॉर्मेशन आपको दे दी है, लेकिन एज अ टीम अगर हम बात करें तो दोनों टीमों ने अभी तक हेड टू हेड में 21 मैच आमने सामने खेला है, जिसमें से ऑस्ट्रेलिया के खेमे ने जीती है 11 मैचेस और यहाँ पर वेस्ट इंडीज ने जीता है टोटल 10 मैच। तो अगर आप कंपैरिजन करोगे तो बहुत ज्यादा अंतर नहीं है, लेकिन आंकड़े भी थोड़े पुराने। रिसेंटली सारे मैच ऑस्ट्रेलिया ही जीतते जा रही है, जिस तरह की टीम है यार, कंटिन्यूअसली आप हर वर्ल्ड कप देखो अपने नाम कर रही है। आप देख रहे अभी ओडीआई वर्ल्ड कप क्या दिल में चोट दिया है ऑस्ट्रेलिया टीम ने। लेकिन यार देखो धमाका तो कर रही है। अब टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की भी तैयारी बहुत अच्छी चल रही है और स्टोइनिस की फॉर्म में आना, मैक्सवेल का इस फॉर्म में बैटिंग करना, साथ साथ विकेटें लेना, बहुत अच्छे संकेत है ऑस्ट्रेलिया टीम की। यहाँ पर तो अलग ही नेक्स्ट लेवल पे चली जाएगी मुझे लग रहा है इस वर्ल्ड कप में। तो ये देखो आखिरी मैच, हालांकि दोनों टीम की अब बात कर लेते हैं यार। अब लास्ट मैच देखो ऑस्ट्रेलिया ने ही जीता था, जहां पर मैक्सवेल ने 120 मारा, डेविड ने 31, मिचेल मार्श ने 29, हेजलवुड दो विकेट, जॉनसन दो विकेट, स्टोइनिस तीन विकेट, पावेल ने 63 मारा था, रसल ने सैंतीस, पूरन ने 18, चार्ल्स ने 24, दो विकेट होल्डर, एक विकेट अल्जारी जोसेफ। इससे एक पहले वाले मैच की तरफ देखेंगे जहां पर डेविड वार्नर ने 70 मारा था। देखो टीम डेविड ने यहाँ भी 30 प्लस मारा है, यहाँ भी 30 प्लस मारा है। एंग्लिस ने भी यहाँ खेला था 39 रन, मैक्सवेल एक विकेट, जैम्पा तीन विकेट, स्टोइनिस दो विकेट। सामने वाली टीम से जॉनसन चार्ल्स ने खेला था बयालीस रन, यहाँ भी 24 रन मारा है। यहाँ पर ब्रैंडन किंग ने यहाँ पर देखो मारा था पचास रन, वहां बिल्कुल फ्लॉप थे। निकोलस पूरन अठारह, रसल तीन विकेट, रसल ने वहां बैटिंग से पॉइंट दिया है, होल्डर और अल्जारी जोसेफ, होल्डर और अल्जारी जोसेफ, रसल यहाँ पर पूरन, पावेल, कुछ नाम ऐसे हैं जो आमने सामने हर बार वो खिलाड़ी परफॉर्म करते हैं, आप देख सकते हो गाइस। चाहे सामने वाली टीम से हम बात करें, मैक्सवेल की बात कर लें, वार्नर की बात कर लें, टीम डेविड की बात करें, वहीं इधर से अगर हम देखेंगे तो आपके पास रसल हो गए, होल्डर हो गए और अल्जारी जोसेफ हो गए। तो ये आप स्क्रीनशॉट ले लो, आपको बहुत काम देने वाला है। लेकिन इस मैच की विनिंग प्रोबेबिलिटी क्या रहने वाली है कि इस मैच में बाजी कौन मारेगा? तो गाइस क्या लगता है कि इस मैच में बाजी कौन मारने वाला है? मेरी प्रेडिक्शन ये कहती है कि ऑस्ट्रेलिया इस मैच को जीत के इस सीरीज को क्लीन स्वीप करने वाली है। बाकी आपको क्या लगता है कमेंट करके जरूर बताइएगा कि इस मैच में बाजी कौन मारेगा। दोनों टीमों की रिसेंट फॉर्म की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया टीम ने आखिरी पांच में से तीन मैच जीते हैं। वहीं बात करें गाइस यहाँ पर वेस्ट इंडीज की तो आखिरी पांच में से सिर्फ और सिर्फ एक मैच जीते हैं। तो अगर बात करोगे पलड़े की तो यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया हो चुकी है भारी और मेरी प्रोबेबिलिटी के अकॉर्डिंग भी ऑस्ट्रेलिया इस मैच को जीतने वाली है। आपको क्या लगता है यार, जरूर बता दिया करो मुझे कमेंट में कि कौन जीतने वाला है। मजा आता है आप अच्छे अच्छे कमेंट करते हो तो। बाकी गाइस देखो ये बात हुई है हमारी विनिंग प्रोबेबिलिटी की, लेकिन इस मैच की सबसे बेस्ट fantasy टीम क्या रहने वाली है हमारे पूरे वीडियो का सबसे मेन पॉइंट। तो विकेट कीपर में हमने चूज किया है पूरन एंड इंग्लिस को, बैटिंग सेक्शन में वार्नर, मिचेल मार्श, ऑलराउंडर में बात करें Maxwell, Russell, Holder, Stoinis, bowling section में हेजलवुड, जैम्पा एंड जब यहाँ पे स्पेंसर जॉनसन।
कैप्टनसी के लिए आप स्टोनिस के साथ जा सकते हो। ऑस्ट्रेलिया देखो फ़र्स्ट बॉलिंग करती है तो स्टोनिस और भी ज़्यादा सेफ़ हो जाएँगे। वीसी के लिए आप रसल के साथ जा सकते हो। अगर आपको सेफ़ जाना है तो आप मैक्सवेल को सीवीसी बनाओ, फॉर्म बहुत अच्छी है, बैटिंग बॉलिंग दोनों से पॉइंट दिलाएँगे। रिस्की ऑप्शन यहाँ पर देखो आपके पास पूरन हो सकते हैं, वार्नर भी हो सकते हैं। तो ये एक दो एक्स्ट्रा ऑप्शन भी मैंने आपको बता दिया जिनको आप शफल करके रोटेट करके भी टीम क्रिएट कर सकते हो। गाइस स्क्रीनशॉट ले लो, सेम टीम के साथ भी जाओगे तो इस मैच में ज़बरदस्त विनिंग होने वाली है, सारा लॉस कवर करने वाले हैं इस टीम के साथ इस मैच में। बाकी लेकिन देखो गाइस फाइनल टीम में बार बार बोलती हूँ वो Telegram पे आती है, तो उसके लिए आपको Telegram ज्वाइन करना पड़ेगा। लेकिन यहाँ अगर ग्रैंड लीग की बात करें तो यहाँ पर Brandon King, Inglis, Jason Holder, Rovman Powell, Hazlewood and Adam Zampa, ये कुछ हमारे ग्रैंड लीग पिक्स रहेंगे। बेस्ट कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए Andre Russell, Mitchell Marsh, David Warner, Maxwell, Stoinis and Pooran, ये कुछ ऑप्शन है हमारे बेस्ट सीवीसी के लिए। तो गाइस इन सारे प्लेयर को पकड़ के अपनी बेस्ट इलेवन बनाओ। अगर सेफ़ खेलना है, स्मॉल लीग खेलना है तो इधर से सीवीसी उठा लेना है। ग्रैंड लीग में विनिंग करनी है तो इधर से उठा लो सीवीसी। बाकी एक दो प्लेयर रिस्क लो, रिस्की प्लेयर पे यहाँ जिसके selection percentage less than ten percent twenty percent हो गए उन पे आप रिस्क लो। अगर जैसे लास्ट मैच में पावल आपका ट्रंप खिलाड़ी था, sixty three run sixty plus run मार के जिसके टीम में था बहुत अच्छी खासी विनिंग कराई है। और इस मैच में भी आपको देखना जॉनसन चार्ल्स भी हो सकते हैं, एंग्लिस भी हो सकता है, मिचेल मार्श भी हो सकते हैं, बहुत ऐसे प्लेयर होंगे जो इस मैच में आपको बहुत ज्यादा पॉइंट दिलाएंगे। तो गाइस आपको ऐसे रिस्क उठाने हैं ग्रैंड लीग में, क्योंकि ग्रैंड लीग का दूसरा नाम है रिस्क। रिस्क लोगे तभी ग्रैंड लीग जीतोगे। सेफ खेल के आपको अगर सेफ खेलना है तो आप फिर स्मॉल लीग खेलो, ग्रैंड लीग आपके लिए नहीं बनी है। बाकी गाइस देखो हमारी फाइनल टीम आएगी हमारे Telegram channel fantasy cric ball पे, तो जिसने जिसने अभी नहीं ज्वाइन किया अभी भी मौका है, जाके ज्वाइन करो, हमारी फैमिली का हिस्सा बन जाओ गाइस। क्योंकि देखो हर मैच की जो फाइनल टीम आती है वो आती है टॉस के बाद, हमें पता चल जाता है कि टॉस जीतने के बाद पहले बैटिंग बॉलिंग कौन कर रहा है। इसके अलावा दोनों टीमों की एग्जैक्ट प्लेइंग इलेवन क्या है, तो वो final team batting order bowling order सब कुछ जानने के बाद वो आएगी Telegram पे, जिसकी लिंक मिलेगी आपको डिस्क्रिप्शन के साथ साथ कमेंट बॉक्स में पिन है, तो फटाफट जाओ जाके ज्वाइन कर लो। और आज का हमारा गिव अवे क्वेश्चन ये रहने वाला है कि इस मैच में प्लेयर ऑफ the match कौन बनेगा, मतलब कि आपके fantasy में कौन दिलाने वाला है सबसे ज्यादा पॉइंट। और सेकंड क्वेश्चन ये रहने वाला है कि इस मैच में मोस्ट विकेट टेकर बॉलर कौन बनेगा, सबसे ज्यादा विकेट निकाल के कौन देने वाला। तो दोनों क्वेश्चन काफी ज्यादा इजी है गाइस, दोनों क्वेश्चन का आंसर आप कर देना, साथ ही साथ हैशटैग लगाना मत भूलना, हैशटैग भी लगा देना A U S versus W I, Australia versus West Indies. तो गाइज आज के लिए बस इतना ही, हम जल्द मिलेंगे नेक्स्ट मैच के पूरी प्रेडिक्शन के साथ। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आएगा तो लाइक और शेयर करना नहीं भूलना है, लेकिन सबसे पहले करना है चैनल को सब्सक्राइब और अच्छे अच्छे कमेंट करके बताने वीडियो कैसी लगी। इसके अलावा आप इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हो।